अबीर जी बीबी इंदरजीत कौर जी और आज सादे सामने जिनने भी दूर दूर तो आए बच्चो और बड़े बिद्वान लेडीज और जेंटलमेट दो तेन दिन पहले या कुछ दिन पहले बजट पेश होया और बजट पेश होया तो जड़े असी लोग अकसर उदे उपर मीडिया विच उदा इंट्रप्रेशन कर दे है वो ते एक सवाल बड़ा इंपोर्टन सी गा कि भई एगरिकल्चर नो टॉप प्रयाइटी ते रख्या गया है इस बार भी तो मैंने एक सवाल पुछया गया कि भई तो आनो लगदा है कि एगरिकल्चर दा क्राइसिस जड़ा हैगा इस बज़ट दे नाल या इस बज़ट दे अप्रोच दे नाल एड्रेस हो जाएगा मेरा एक जवाब सिगा कि भई कट तो कट पच्ची साल ते मैंनो हो गए आगे कि बज़ट नो मैं सुनदा हैगा अनलेसिस करदा हैगा पच्ची साल विच बड़े-बड़े अलग-लग किसम दे जड़ेवे विदवान आए एस फनास मिनस्टर उन्हेंने की किसी ने क्या किसान की अज़जादी का बजड़ट है किसी ने क्या ये देश दी लाइफ लाइफ लाइन है उदा बज़ट है तो सारे जनियांभी लाइफ-लाइन से गई आपा बजट सुनते आए पच्ची साल हो गए सानू और पच्ची साल दे बिचि क्राईसिज खेती दा या जड़े किसाना दा आज संकट हा वो इना गंबीर होंदा गया कि आज अगर असी देखिये तो तकरीबन 25 सालां बीच चार लख किसान आतम हत्या कर चुके है गए और फिर भी अपक गिंदे हैं कि भी बजट विच प्रोथसाहान अग्रिकल्चर नो प्रायरिटी अग्रिकल्चर नो तॉप प्रायरिटी अग्रिकल्चर नो हर बजट विच टॉप प्रायरिटी अग्रिकल्चर नो हर बजट विच टॉप प्रायरिटी मिली है और फिर भी कि इस्ट्रस जिन्हों कहने हैं खेती विच संकट औहूर भी सीरियस होंदा गया सीविर होंदा गया तक क्या कारण है कि सानों पच्छी साल भी समझ नहीं आया कि खेती दी दुर्दश्शा क्यों है गी है और यह लेकिन जादा से डिबेट कर दे है गया या तुछी अगले दिन जड़ा बजट है ओ इस वरी बजट दिखाया गया या पेश किता गया है गया पर मैंनो तो समझ नहीं आनता कि पच्छी साल तो तद मैं ही देखता आ रहे हैंगा कि बजट विच किना परोसाहन देता गया अगरिकल्चर नो और फिर भी खेती जड़ी है गया ओ डिकलाइन जड़ी है डिकलाइन जड़ मैं कहना है तो मैं इस एंगल तो कहना है कि बज़ी किसान जड़ा है गा ओ खेती दे उस गंबीर संकट या चक्रवियू विच इस तरह फस्या होया है कि उन्हों चक्रवियू तो निकालन दी कोई प्रयास नहीं हो रहा है गा मेरा सब्मिशन त किसान क्यों मजबूर सीगा कि उन्हें एक साल तो जादे अपा जान दे हैं कि दिनली दे बॉर्डर ते उन्होंने प्रोटेस्ट किता उदे बाद होन भी अपा देख रहे हैं कि प्रोटेस्ट चल रहे हैं गया है किसान होन भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं गया है उनकी मंग क किसान नो साधी फसल दा उचित दाम देदेओ पर आसी कहने है कि भी किसान देश दा आनदाता हैगा एक प्रॉब्लम है कि ए तो अड़े सड़क तो तुसी जान देओ तो अड़े चिलान हो जाए या तो अनु रोक ले पुलीस वाला उन्हों तुसी कहा देओ इंस्पेक्टर साब तुसी तो अड़े हुंदे मेरा चलान हो सदा या तुसी मनों जान दियो ता उन्हों उद्धी मुच्छा ओपर हो जान दिया हो कहनदा जाओ मारा है तुसी इंस्पेक्टर कहता उन्हों किसान नो तुसी आनदाता के दें दें वो भी खुश हो जानदा उदी मुच्छा भी उपर हो जानदी है वो सूच दें कि सारा मैं ही आनदाता है मैं ही देश नो चलाई जाना है गा तो उनों लगदा कि मेरा तो कोई क्राइसिस नहीं है गा मेरा कुछ संकत नहीं है गा मन लदा कि इस सोच तो जिरा साधे किशी मंतिरी ने भी हुण किया है गा कि मैं किसाना दी पूजा करना है गा सानु किसाना दी पूजा नहीं चाहिए गी है सानु किसाना दा हत पकड़ के चलन दी गल सानु चाहिए गी है इते पूजा करना जिसन किसानों के भी तॉड़ तुसी आनदाता हो और तॉड़ जड़ा है गार तॉड़ करके दुनिया चल दी है या ऐसी तोड़ी पूझा करने वास्ते आए गया ऑगा और किते कितने किते हैं अपनी कमजोरी पहले दिखा देने है कि तॉड़ा कुछ निहुन होना तॉड़ी ऐस जिन्दे भी नहीं है गया तुछ अगर उन्हा कुछ जाके देखो या सम्झेंदा प्रियास करो सारे हिंदोस्तान दा मने याद है दोहजार सूना दा जड़ बजट पेश होया तो तो दो दिन पहले एक से सर्वे पेश होंदा है एकुनामिक सर्वे बिज सिगा कि वहाए अद्धे देश विजज यानि सतारा राज्यवेच सेवंटीन स्टेट्स आफ इंडिया एकुनामिक सर्वे कहनदा है कि उना दी अगर इनकम देखी जाए आवरिज इनकम ता उस साल दी 20,000 रुपे है वी हजार रुपे ज़्ज अगर अद्धे देश वेज़ किसान गुझारा कर रहे हैं तो सबनों सवाल पुझन दी जरूर्त है गिए भी गुझारा किस तह करते हों गे? 20,000 तै मतलब हैगा कि सफारा सू रुपेorient तो काट हर में ने किसान गुजारा कर रहा हैगा अद्धे देश बेचे स्तारा सो रुपे जड़ा नहीं पाल सकता अपा सोचिए कि किसान परिवार किसना जिंदा होईगा और सरकारी आंकड़ा हैगा कि सरकारी आंकड़ा हैगा कि बी हजार रुपे अद्धे देश बेचे स्तारा राजे बेच सरकार प्रवादी इंकम है गी है और फिर भी ऐसी किसान नो इंकम नहीं देना चांदे अगर तुस्य सारा अपना एकनॉमिक ज़ना डिजाइन उन्हों समझन दा प्रियास करो तब पूरी कोशिश दुनिया दिये ही है कि किसाना नो इंकम ना मिले इना नो जड़ा हुदा हक है उन मिले और इस आनो सममझो समझना है हर जयากा करना है कि वे तुस्सी सोझ दो की फजूने इकिसान ने आठामत्या कर ली किसी पेंड विच होएगा या आस pięardos दे पेंड वेचे गल लों दी कि वे फजनो कि इस ने आठामत्या कर ली आतमत्या रामत्या पर समझो कि आठामत्य इस दिजाइन है एक इस तरह खेती चो कड़ना है चाहे हो मरजान या चाहे हो अपने आप छड़के चले जान लेकिन कोशिश है कि इना नोग भी वह देख्या जिनने पढ़के आने हैं एक सोच है मान सकता विछ बहुत जाद एक लोग है इना नोग खेती चो जट तक नहीं क अगरी कल्चर विच है कि पाईयां तुसी अपने शैर ता देख लो सारे शैर जड़ी है गया दबे पर है बोज तरले जिए पॉपुलेशन जिस तरह बढ़ रही है गया कदी नहीं कोई कहनदा कि इना लोकों नो इतनों कड़ो तुसे कहनदे हो और लोकी लगे आओ सारी थो पूरी प्रयास ही चल रहे है कि भी लोकों नो पिंदा चो कड़के शैर वीच लगे आओ एही प्रयास अमेरिकाड चलिया यही प्रयास यूरब बे चलिया अएही प्रयास उन्हें हिंद तुस्तन चल रही है गाओ zoo Ñ iedereen जक्सर जमतागी हाग्या है या आम लोग माने कोड़ो पुछा एक GDP की होनदा हो जिनना को चारे पढ़ सक्देशिगे होको k hani hannay aogagenot पर उननो smझी नाइ घर नू फिर मेरे बस से चैलेंज हो गया कि मैं अपने माता जी उन्हों किसना समझावा कि GDP की हुंदी हागी है थोड़ा जया मैं अध्यान किता है फिर मैंनों समझ आया GDP मतलब है कि अगर एक पेड़ खड़ा है तो GDP नहीं बढ़ दी तुसी पेड़ नो कट लेओ तो GDP बढ़ जानती हों तुसी देख लो साड़े हिंदोस्तान वीचे किनने पेड़ कटे जा रहे है और अंदा धुंद पेड़ कटे जानते हागी है कोई सड़क बढ़ानी हो ता सब्सक्राइब टो लैइंड़ एक लेजा तो आपाउनों कर देने आगें जाके उथे असीलोग ही कहनना जाके उठ्र लोग कहने जाके उथे कि लोग कि कहांस तरस्ते है तो इसे कि Spider Co तो ही कहने है कि पेड़ तो एलुकान के लिड़ केस बड़े मांच औरश पॉस तरस् इस आड़ी सोच है कि विकास्ता मतलब यही हैगा पर मेरा समिशन है कि जदा कुछी एक पेड़ नो कट दे है गया तो GDP बढ़ दी है गया एक रिपोर्ट मैं पड़ी सेगी कि हिंदोस्तार जिनने पेड़ खड़े है उन्हानों तुसे सारे नो कट दे हो गर तद तो अड़ी जीडीपी सताई परसंट हो जांदी तो अपा आठस परसंट ही है और कि लड़ रहे है गया तो सारे पेड़ कट दे हो तो अड़ी जीडीपी जड़ी है गया सताई परसंट हो जाई उन्हान तो अड़ी चॉइस है तुसी पेड़ चांद दे हो कि जीडीपी चांद दे हो पर आम जनता के इस गल नो सवाल नो जवाब देगी मैंनों नहीं पता लेकिन मैं लगदा हैगा कि किते सारी फित्रत विचे यांदा हैगा कि जट तक GDP नहीं होएगी साड़ा विकास नहीं होएगा मैं याद एक मुख्यमंत्री से गए मद्यप्रदेश ते जिस टाइम मुख्यमंत्री से गए ता एक नर्मदा ते एक डिबेट होई नर्मदा ते ही बार दे कॉर्णर ते मैं भी उस डिबेट भी शामिल से गा तो उन्हेंने किया कि मैं नर्मदा फुतर हूँ लेकिन ज़ाद नर्मदा ते विकास दी गल हुंदी है ता मेरे मैं I'm helpless मैंनो GDP देवारे सोचना पेंदा मैं अपने भाशन में किया जी कि बहुत इच्छी गल है तुसी अगर GDP बढ़ानी है अपनी तब बेस तरीक है तुसी नर्मदा नो जिनना गंदा करोगे उनी तो अड़ी GDP बढ़ेगे और GDP किस्ता बढ़ दिया है तुसी गंगा ता देख्या हाल गंगा असी सब ने परदूशित किती है सब ने मिल जूल के परदूशित किती है GDP एक बार नहीं तिन वार बढ़ जान दी है एक वार ता ता बढ़ी जब तुसी उदे आसपास जड़े प्लांट लगाए जिना ने अपना एफल्यूंट उदे बेश सुटिया जीडीपी बढ़गी तुसी प्लांट लगाए जीडीपी बढ़गी फिर दूसरी वारी ता बढ़ी जब तुसी उदा पानी प्या तुसी भी प्रोजेक्ट है के साफ करनों और जीडीपी फिर बढ़ गी तब तुसी जिनना नदियानों गंधा करोगे और जीडीपी एक नहीं दो नहीं तिन वार बढ़ जान दिया और तुसी बढ़े खुश हों दिया अपने पिछे के कहने पिछनों शाबाशी दें दिया के जिनना पैसा अब अदल बदल कर दे है गया और वो डीगल जो प्रोसेस विचाएगा तो जीडीपी बढ़ जान दा है अब जाद कार लई दो करोड़ दी लई जीडीपी बढ़ गई जब तुसी कार चलाई फिर तो अनों पता है की होया और लाल बती ते कार रुक दी भी ह जीडीपी फिर बढ़ जान दी हागी है जब तुसी पैट्रोल यूज किता ता भी जीडीपी बढ़ी और जब तुसी उदे नाल पॉलूशन दे नाल तुसी भी बिमार होए मैं भी बिमार होया तुसी डॉक्टर को गए डॉक्टर ने फीस लई तुसी फीस जिप्ती है गया इस दी मोस्ट पलूटिंग कार इंदी वर्ल्ड लेकिन अपा ब्लेम नहीं करते है अपने आपनों असी ब्लेम करांगे किसाना नो कि तुसी स्टबल बर्निंग किते ता ता तो अडेनल पॉलूशन हो रहा है गा लेकिन जए तुसी अपनी कार लेके चले हो गए हैगा वो जीडिपी बढ़ान बास दे सम्मिशन में अगया कि है अपा समझाएं यह गिड़िपी ता खेल है की बास हो इसनो और किसे करने देश दे दे निया दे कुछ पॉनमिस्टिक चाहा है है वो किया रहे हैं जी कि GDP नापन दा तरीका बड़ा मुश्किल हो गया है तुसी एक काम करो रात नो दुनिया दा जड़ी फोटो आंदी है न आपा देखने है पिच्चर अर्थ विचे इंदर लाइटा जादे हैं इदर लाइटा काट है गया उधी इंटेंस्टी नो आप तो सानों पता सल जाएगा कि GDP किन्नी होंदी है गी एक तरफ तो यह एकॉनिस्ट कहा रहे है दूसरे एकॉनिस्ट है कहनते है कि साब तुसी रेड लाइट जड़ी होंदी है जाते गड़ियां खड़ियां होंदी है तो तुसी एगर GDP चान दे होए तो जे रेड लाइट ए एक मिनिट दी है तो उन्हों तेन मिनिट कर दे हो जै तेन मिनिट दी है ता चार मिनिट कर दे हो तो अड़ी जीडीपी फिर बढ़ गी क्योंकि उन्हें पेट्रॉल जल रहे है तो अड़ी जीडीपी बढ़ रही है गी है उन्हें चौइस तो अड़ी है मेरे तो कोई प्रॉ पहले आपा खेती दबिस देख लिए जद अज़ादी होई साड़ी सानों पता है कि सेकंड वर्ल्ड बार दे कुछ साला बाद आसी अज़ाद होई है गया है उस टेम की होया जड़ी उन्हों कोल गैसा रही है जड़ी उन्होंने वार्च यूस किती से गिया उन्हों तो उप पंजाब परसेंट दुनिया दी जड़ी दवाईयां है गया वो एक फसल पे यूज हों दी है कपाते हैं पंजाब परसेंट यानि इंडस्ट्री जड़ी है सर्वाइव कर दी है कि कपास दे ही पर इंट्रेस्टिंग आना है उस टेम पहली जनरेशन पेस्टिसाइड आई DDT उन्हें कीडे मारते हैं तक कुछ तोब यह दिन चार साम कीडे मरे उदे बाद की होया कि कीडा फिर रिजिस्टेंट हो गया कीडे ता दो आई दाशर ही ना पर फिर सेक al direct chemical ना यह एक novिया कीडे दो तिन साल तक कीड़े मारे उधे बाद फिर कीड़ा जड़ा हैगा बहादूर हो गया वो नहीं मरदा सीगा फिर थर्ड जेनरेशन केमिकल आए फिर फॉर्ट जेनरेशन केमिकल आए फॉर्ट जड़ केमिकल आए जिनों आसी सिंथेटिक पायरोफ्रोइड कहने है गया टेक कीड़ा नहीं मरदा पक्षी भी मोर भी एनिमल्स भी उदनाल एफेक्ट हों दे हैं मर जान दे हा गया है पर साथे सैंटिस्टान सब ने जोड़ लाया कि सैंथेटिक पैरिफ्राइड नो लेके आओ क्योंकि सानों किसान नो बचाना है गा हो गया चार-पंच साल कीड़ा इमन्यों दे खिलाफ जड़ा चकर भी उबने हैं सिगा ते ही सत रिंग तुसे कॉटन फार्मर दे देख लो चार रिंग ता तो अड़े सामने में समझाते जद कीड़ा नी मरें मनो याद है मैं पंजाब दे पिंड़ां भी जानदा सिगा ता मनो कई किसाना ने कहना पाज पिर बीटी वान आगी पहले बीटी कॉटन जिन्हों अपकर करने है गया बड़े खुश किसान भी खुश ता सैंटिस भी बड़े खुश और कीड़ा फिर जड़ा है गारे खिलाफ उन्होंने किया सिगा कि तुसी ना इदे बीटी कॉटन आ जाएगी तो दवाईया दा प बीटी तू आगी यानि बोलगा दो ना आउदा है गा ओगे ती किसाना ने लेया उदे बाद फिर तिन-चार साल बात किसान लिए और कीड़ा नहीं मरें फिर कीड़ा फढ़ा हो गया फिर उनना गाल हो रही है ऑन पंजाब दे ही लोगचे जड़े एगरिकल्चे नो BT 3 भी लेके आओ, यह BT 3 दी डिमांड हो रही है, चकर विव चो कटना नहीं कोई चांदा, चकर विव चो हो रत खेलना चांदा यह किसान और आसे नहीं समझदे इस गल्ला नो, आसे नहीं समझदे वड़े खुश होनने है कि देखो जी इनना पेस्टि आचा, क्योंकि पे मंत्री चंदा की पेस्टिसाइड बंद हो जाए क्यों जीडीपी तताई बढ़ दी है जिब बंद होगी तक कट जाएगा प्राब्लम हो जाएगा तो इस करके जीडीपी बढ़ान दे चकर विचा अपकिसान नो चकर विचा फसाता है गा तो तुस्सी सोच रहे हो कि बीटी उदे आसपास हैगा उदे जीडीड नो ही बदल देगी मैं नहीं पता की असर पएगा मैं तो सिर्फ दसना चांदा कि वो इस लेवल ते भी चले गया है कि उन्हाने देखा कि पाया तो पेस्टिसाइड पेस्टिसाइड नाली जिनेटिक में जिनों कहलना पर किसान नो उस चकर वीउचों नहीं कट सकते क्योंकि जीडिपी बढ़ान दा चकर वीउचों आसी देखे लिया इनने साला तो क्या उगलों तो नहीं कट सकते हर्याना विचे तुसी अगर जीन जिले विचे जान दा प्रियास करो कदी उथे दो तिन पिंड से गए निदाना बड़ा फेमस पिंड हैगा उना दा उन्हाने शुरू किता उन्हाने अच्छे कीड़े और माड़े कीड़े नो अरेंटिफाई कर लिया वो कहनते हैं कीड़े दो प्रिकास दे हुंदे एक कीड़े वेज़िटेरियन होंदे हैं एक कीड़े नॉन वेज़िटेरियन होंदे जिसना अपना नॉन वेज़िटेरियन होंदे हैं तो कीड़े वी वेज़िटेरियन नॉन वेज़िटेरियन होंदे हैं जिना कीरा वेजक्टेरीन हुą ज़ादे नुकसान खरदां करुब कि फसर नों खानता है। तो उत्ते लोकोंने लोक्ते लाइथा को स attorneys केड़ किन candidate काुणा को पेस्टिसाइड किन कता हुए। फिर भी उना दी पैदावार बड़ी अच्छी होंगी पर युनिवस्टियां नहीं लाना चांदियां क्योंकि डार यह है कि जीडिपी किसना फिर बढ़ जाएगी है जीडिपी ते की असर पहेगा इस करके में करना है क्योंकि युनिवस्टिय ने बच्चानों देना पेंदा हैगा तो यह ता हो गया एक चक्रवीव अपा किसांदा देखते हैं दुज्जा चक्रवीव अपा जीडिपी ता सारी सुसाइटी ते देख रहे हैं और तुसी एना सोचोगा अपा इथे बैख के कही वरी गल्ला होंदी है क्योंकि अपा अमेजिनेशन सी देख कर दिबार खड़े हो जाओ तस्वीरे पांचे वजे लाइन लगी हुंदी है कि अनिवे मतलब सब दा प्रयास है कि सारा एपल जिड़ा दुनिया दा ओगर अमेरिका है अमेरिका भी खेती ता की हाल है बहुत सारे लोग केंदे अमेरिका दे किसां तो बड़े नैशनल एवरेज तो साड़े तिन गुणा जादे सूसेड्स हो रही है और पिंड़ा मिच हो रही है अमेरिका बीच आजे हलात हैगए कि अमेरिका ख़तमी होगा किसान तकरिवां तकरिवन तकरिवन देड़ परसंट किसान रह गया है असी मन के चल दे है गया कि हिंदोस् संते आ जाया था साड़े एकॉनमिस था बले-बले कर दें कि देखो जी तरफ प्रगती ता रस्ता है गा कि अपा खेती चो किसान करते होना आप तरक्की कर सकते हैं क्योंकि यह भी एक सोच है गी है कि जब तक जाले लोग खेती चे रहेंगे तब तक देशनी प्रगती नहीं हो सकती यह माया गया इस साड़े में माइन विच पाता गया है गया और असी सब इन गलनों मन लेने हैं कि अगर किसान जटक अपा कड़नांगे नहीं खेती चो ता ए देशनी जीडिपी है और नहीं बढ़ सकती है और इसी रेस विच साड़ा सारा प्रियास अगर तुसी प कि हिंदोस्तान दा बेस्ट तरीका एकनॉमिक्स दा ग्रो करन दा ताहीं होएगा कि जड़ा सी पिंडा चो किसाना नो कड़के शेरा विच लेकी आवागे क्योंकि शेरा विच सस्ती लेबर दी जुरूत है यानि तो नो दिहारी मजदूर तो नो शेरा विच चाइदे है लोग की कड़े जारे हैं पिंडा तो ताकि शेर ते मजदूर जो यानि एकनॉमिक रिफॉर्म्स बेस कर दे हैं गे सस्ती लेबर ते और लेबर कितों आएगे खेती चो आएगी तो खेती चो लोग का नो कड़िया जारे है शेर बिच लेकि आप आ रहे और असी सारे कहनने बिच तो आड़े माइंड बिच पाता गिया है गा मेरा सभीशन है कि ज़द उन्नी सो इकानवे दा रिफॉर्म्स हिंदोस्तान चाहे सिगे जिनों अपा की कंदे नियू लिबरल एकनॉमिक्स करने है ज़द शुरू होई सिगी नाइटी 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 वान बिच है स असी इंडस्ट्री नो इंजन ऑफ ग्रोथ बनाया असी एगरी कल्चर नो छड़ता पुल गे असी जे असी उस्ट में एगरी कल्चर नो भी सेकिंड इंजन ऑफ ग्रोथ बनाया हुंदा मेरा मनना है कि आज देश दी प्रगती सबका साथ सबका विकास दे रस्टेते होनी स पर आपके ते पूल गे अपने कंदे थे तो अड़ा बर्डन चुपके चल रहा है तुसी बोलो किस तरह अगर आज जो देश संपन है खादे सुरप्षा बिल्कुल है तो अड़ा एक्सपोर्ट करना दे करड़ी केपैस्टी है तो उस किसान ने तो अनों केपैस्टी जड़ा जड़ा एक जड़ी बिल्डिंग खड़ी है उदे थनले जड़ी फांडेशन और एग्री कल्चर दे बेस्ट हगी है उस बेस्ट नों आपा सुचे नहीं कदी कि सानों अमेरिका योरोप में जो किया आसी उन्हों ब्लाइंडली कॉपी करके अपना एकनोमिक रिफ इदे वास्ते की ज़ूरत है किये मेरा सब्मिशन दो है गे तोड़े सामने एक तर जड़ा किसान साड़ा मंग रहा हैगा कि मैंनो कानोनी अधिकार दिता जाए मिनिमम सपोर्ट प्राइस दा और शेर्द लोकानों कब रांदी जूरत नहीं है मैंनो नहीं समझ आनदा जिस सड़ी बड़ी मिल दी है गये सारी गिल्ला कहीं जान दी है गये किसाना दिप्रती एक क्यों साड़े मान सकता बिचे आ गया किसान साड़ा दुश्मन है जहर जिड़ा हैगा कविता जी जहर जिड़ा हैगा ओ अपना हिंदू-मुस्लिम तक ही नहीं है जहर किसाना दे आपके लेगे कर दो के लिखे देगा कि अधिक लिखिए आप मेर जाना चाहिए जड़ किने किसान मर गए पनजाब चेब चुह चाहर जिन आक भूर कर च्षब दा है अधिक अधिक अधिर है किर जोग नो को सोच तो निकलना किसी तरहा है गा है इतिक इच वन आफ इस रोल आपस सब्सक्राइब काम हैगा एक आस्पेक्ट हो गया होना आपस सोच दिया है कि वितमंतिरी ने बजट पेश किता है उदे विच अगरी कल्चर दा जड़ा बजट है टूटल मज़े दी गल्ले है कि 50% जनसंख्या हिंदोस्तान दी खेती विच आगी है 50% मतलब है population almost double the population of America इन लोग साथे खेती जुड़े होए है इन लोग की खेती विच जुड़े होए है इन उनों मैंने सांक है 70 क्रोड लोगी है बजट उनों मिल दा तिन परसेंट टोटल बजट दा हिस्सा तिन परसेंट तिन परसेंट मतलब देड़ लग क्रोड रुपया इस वार चरनों मिलिया है एक इस देड़ लग क्रोड विच की होएगा तुसी सब जान दे हो जद कि पंजाब परसेंट पॉपूलेशन है टोटल बजट अर्ताली लग क्रोड पेदा है गा अर्ताली लग क्रोड चों खेती नों सिरफ तिन परसेंट मिलदा है गा और बाकी किते जा करना होनी चाहिए ताकि पता चले कि दा किना योगदान हैगा मेरा करना कि शैद जो अपा करन जा रहे है वो भी उसी गल्लों ही देखन दा तरीका है कि दूजी नजरनाल दूजी नजरनाल है कि अगर बजट दा अदा हिस्सा आज अच्छारी लग क्रोड रुपे दी बज है वो देख शेडूल कास्ट भी है शेडूल ट्राइस भी ओबी सी जो भी करने है वो देख ब्रामन भी हैगे है सो सारे तब किया नो एक तरह दा एड्रस कर दे रहूंदा है और चौबी लग क्रोड रुपे दी जद मैं गल करना था जो मैंने पुछ दे गए गए पतरकार तो भी हस दे आगे है तो कि उन्होंने कदी सोची है नहीं कदी हो सकता है मैंनो याद है पिछली वरी वे गल केती सी बेबी जी कि जद वाजबई साब दी पहली सरकार बढ़ी सी गी तो उन्हों याद होगा 1996 उना दी सरकार बढ़ी सी 13 दिन दी उस सरकार दे बिच एक बड मुर्ली मुर्य जोशी प्राइमनिस्टर अनौस होगे सीगे पर वो नहीं आ सके उन्होंने मुर्ली मुर्य जोशी जीनों किया जाओ उस वो बैख लोग जोज दोर मीटिंग से गी उदे बिच अपने एकॉनमिस्ट ने जो भी क्या करन्ट अकाउंट डेफिसेट काट करो यानि वित्य घाटा काट करो इस सारी गलना जो हो दिया है एकॉनमिक्स दे जड़े नॉर्मल फाउंडेशन जो फॉर्मूले है गया है मैंनों पुछया गया कि भी तो अडे साब नल की होना चाहिए दा मैं उन्हों किया कि मैंने ये समझ नहीं आंदा उस जमाने चे 60% पॉपुलेशन खेती ना जूड़ी से गई मैं उते किया कि 60% बज़ेट 60% खेती नो क्यों नहीं जा सकता जब मैं मीटिंग विच किया तो मेरे खिलाब पहले तक हार रियक्शन आने ही से गए एकॉनमिस्ट ने किया कि ये हो नहीं सकता देश दी जड़ी के गंदे एकॉनमी है धुस्त हो जाएगी है हो जाएगी हो जाएगी हो जाएगी सारी गल्ला होई है पर मैं अपनी गल्ते अडिग रहा तिन जदो रिपोर्ट चली गई अगले दिमानों प्रैम मिनिस्टर इसकी गर्णल करना चांदे है जद उन्होंने मेरे इन गल किती है उन्होंने किया तिसी कल सानों दस्या आहगा कि 60% बजट जड़ा है उस 6% पॉपुलिशन नो जाणा चाहिए रहा है मैं तो नहों कुछ दो जवाब देखते हैं और मैंनों हिरानगी तद होई कि अगले द सरकार ने अनाउंस करता ए भी एंडिया सरकार सीगी सरकार ने अनाउंस करता कि 60% बजट 60% पॉपुलिशन नो देमा गया हंगामा हो या अखवारों ने लिखिया किसना हो गया अजी ये नहीं होना चाहिएदा है गा पर ओ जद प्राइमिस्टर ने सारा देश पर मानी लेंदा है उन्हाने कहता पर दुखे गल्ज़ आए या अफसोस ना होए है कि जद तेरा दिन दे बादो सरकारी गर गे और उदो में ख़ल इंजार ही कर रहे सी कि भी होन अगली बर इनी बुलाना किसी नो भी जड़ा बोले कि पंजाब परसंट बजट अगरी कल्चर नो दे हो आज साड़ी सिच्वेशन है कि अगर आसी अच्तारी लग क्रोड रुपे दा बजट लेके आने है गया है तो दे बिच्छे चौभी लग क्रोड रुपे मेरा मनना है कि अगरी कल्चर नो जाना चाहिए दा जिदे बिच्छे पिंड़ा दे स्कूल भी हों पिंड़ा दे हेल्थ भी होए एजुकेशन भी होए इस सारी गल्ला जड़ी है पिंड़ा जिसना विस्तार करना चाहने है या डिवल्लप करना चाहने है ओ आसी करिए पर ताह करिए ना ज़िए तुसी बोलो तुस्ता बोलते नहीं फिर तुसी सोदियो सरकार करे या तुसी सोदियो मैं ही कराँ इस ता नहीं हो सब्दा अपनो सारे अनो मिलके अपने अपने जिस भी लेवल ते तुसी हो गल करो ओ एक नेरेटिव बनाओ नेरेटिव बन सकता है जिसना रवीश कहनदे है गया कि वह अंकल अंटी जिले वाटसअप ग्रूप चिलांदे है और जहर फिलांदे है उधी जगह तुसी किती एवी गलन शुरू कर दे हो कि 24 लग करोड रुपे किसाना नों जाना चाहिए आएगा एक नेरेटिव बनता है तुसी सब कर सादे हो तुसी सब कोल वाटसअप हैगा तुसी फाल तूदे वीडियो देखी जान दे हो गाने सुनी जान दे हो यह तुसी एक काम भी करने शुरू कर दे हो तो समाज वेचे बदलाव आ सकता है मेरा सब्मेशन एहा है कि भई तुसी आपाँ सोचिए कि किसान जो मर रहा है गा उसकर के नहीं मर रहा है कि उदों आंदा नहीं है आ खेती भई उसकर के मर रहा है कि एक प्ड़ी एकॉनोंक डिजान नो समझन दासी परियास निकिता और दूसरी गाले यह हैगा कि आपा जान दे हैं कि सानु करंदी जूर्त नहीं है जिसना कविता जी पहले भी कर रही से जद मैं सुन रहे हैं सेगा कि भी वो समभालेगा आपा देखिया यह है कि जर्मनी बिचकी होया सेगा जद सारी खतम हो गया ता नंबर तो अड़ा भी आएगा तो यह मैं सोचो कि तो अड़ा नंबर नहीं आएगा तो अड़ा नंबर भी आएगा जद बाकि खतम हो जानगे तो इस अधिक इस अर कॉमन रिस्पॉंसिबिलिटी कि अपा सोच के मिलके इस गलनों बढ़ाईए कि भाई ए नेरेटिव साड़ा होना चेदा हैगा मन लादा कि जद आपा एक समझ इस तरह बन जानदी है गिया देश वेचे या ओही जड़ी समझ है गिया ओ देश वेचे बदलाव लेके आन दी प्रयास उस तरिके तो हो सदा होर कोई चारा हैगा नहीं है और अज जिस असी डे विच असी थे कठे होई है गया इस टाइम थे कठे होई है गया मन लगदा कि पगत पूरण सिंग जे भी सानों इही दस्दे होंदे से पगत पूरण सिंग भी सानों यही दस्दे सिगे और यही उना दा जरी उना दे लेखन है वो बिसिकली इसी चीज़ दे सिगा कि परेवर नो किस तना बचाईए और अपा सब दा समाज ज़सां पर कहने है साड़ी जरे प्राइम निस्टर आजकल कहने है सबका साथ सबका वि है तो पगत पूरण सिंग दी जड़ी कंट्रिबुशन है मनना दा किसानों और कदीब अपा उनों मुकाबला नहीं कर सदे पर मनना दा कि मैसेज यही देगेगे कि सारे लोकों नों के आगे तुसी जागो तुसी अपनी रिस्पॉंसिबिल्टी समझो आज वो टाइम हट है गा जब पह कहने है कि साड जर्णा मीडिया होगा किसे नहीं करते हैं आप सारे लोक यह जोड़ा टीवीया बड़ी क्षवारा किसे आम अदमें दी गल नहीं 요ई कर दिया है आज तुसी अगर यह कहोग तर तुसी ही दोशी हो सदून कितो अड़े उच्थभीमीडिया है को आज अदधे हाथ विच मीडिया मेडिया आएगा। मייתिस यु जुखक 15 के विश अठाक। मीडिया विच चैनल होंगाफ़ काथ। इसा अधा उप्योग ही नहीं करे। तो लेडिर्ज और जैंटलमेन मन लगता कि अगर आज पगत्पूरूरं सिंख जे भी जेवित होनदे तो वो भी से आनों कहने कि सोशल मीडिया दा उपयोग करो सोशल मीडिया दा उपयोग करो सोशल इशूज वास्ते और ये आसी एक करले होंदा ताज साड़ा देश बदलदा लेकिन कई लोग की कहन दे है कि वे असली पेड लगांदा या ठीक पेड लगांदा टाइम भी साल पहले सीगा होन दूसरा आज है तो इसी तरी के नाल आज ये न करो कि भी पहले टाइम सीगा नहीं आज तो अड़ा भी टाइम हैगा तो लेट आस आल जाएन हैंड्स आपा इससी नो जोड़िये बढ़ाइए इससी नो सर्कुलेट करिये एक तुझे नो इन्फॉर्म करिये मन लगदा कि जरह आपा कहनँ आएगा कि नहीं आएगा जरह आपा डाउट चाह niemand ताहीं आएगा जड़ तुस्छी लोग अपनी इस पावर दा इस्तेमाल करना सिख्ख होगे तो यह तोड़े हाथ विच हैगा, कि तुछी पावर इस्तिमाल करना चांदे हो कि नहीं, इसी गलिनल जानदे जानदे, मैं गलहोर कहा है, मां सर, वह यह हैगा कि बहुत सारे लोकी गलहोर कर दिया है, कि साड़ा जना फूर्ड है, वह बड़ा पल्यूटेड हैगा, बड़ा contaminated हैगा, बड़ा जहरिल्या हैगा, इस सारे लोग की केंदे हैगे, मेरा सिर्फ एक रॉडनल रिक्वेस्ट है, कि यह केंद तो बजाए, तुसी एक सीच सोचो, चीज सोचन वाली एह हैगी है, कि आपा सब चानने है कि साड़ा healthy food होए, safe food होए, organic food होए, chemicals दा उपयोग ना जालते होएगे, जिए consumer demand करना शुरू कर दे कि मैंनो organic food चाहिए, healthy food चाहिए, तब तो उन्हों दुकानदार मजबूर है कि तो उन्हों लाके देगा हो, जदो लाके देगा, उदी demand जब बढ़ेगी, तक किसान को भी option नहीं होएगा, वो भी organic लगाएगा, हुम तुसी मैं पुछो कि किस तरह होएगा, मैं तो उन्हों एक छोटा उदारन दे कि अपनी गल खतम करागा, जद मैं student सीगा है कि मैं एक पार्ट पढ़ेया सीगा, उन्हों ने पढ़ेया कि एक निर्मा साबून दी कंपनी आई है गी है, तुसी जान दी हो निर्मा, washing powder निर्मा, उस्ट बुच के लिए जाना भी चार बच्च दिन विच हो रागे पूजाना भी तौनों ऐसे इनने पैसे दे वाँंगे, तुस्थी सकतवर्ण करना है, काम की करना है, तुसी जिननी भी तौटे हो तुँकाना भी आदे या ळी कि पूलना है अंगा निर्मा है, जी निर्मा देन तो नहीं नहीं मैंतार निर्मा इवाइए लगा लागा इक बच्छा बोल के चला गया उते बाद चार बच्छे दिन विच हो रहा गए निर्मा पुछन वास्ते नोगा जा रहा है कि यारे निर्मा थे को खासी गळा होगी जो इन्हीं डिमांड है गी है और निर्मा जो आके बोलोगे कि मैंनो healthy food चाहेदा, मैंनो organic food चाहेगा, ताहीं तो अनो मिलेगा, ए मत बोलो जी, कि मैं कीनों बोलाँ कितों लेमा, जब तुसी अपनी कोई सारी देखनी हों दिया है, या तुसी अपनी टी-शर्ट देखनी हों दिया है, ताहा तुसी कोई mall नी छड़ दे, ताहा तुसी लब लेंदे हो, किते मिल दी हैगी है, organic food वासे कहने वासे किते लबी है जी, point है कि जए तुसी करना चाहो, तब मेरा submission ही कि तुस चार दिन विचे बंदा पहुंच जाए, एक दुकान दे, बेचो नो बोले कि मैंनो organic food चाहेदा, तुसी देखो कि पंजमे दि नो organic food तो अड़े कर चाहेदा, उथे दुकान चाहा जाएगा, तुसी नो दोश नो देओ, अपने आपने दोश देओ, तुसी अपनी वास उठाई होंदी, तो अड़े फूड भी साफ मिलना सेगा, तो सब कुछ तो अड़े हाच हैगा, तो अपा सब दुजे नो ब्लेम क So thank you very much for this wonderful opportunity, और लगदा है कि इसी तरीके नाली गना करकर के अपना एक नेया नेरेटिव बनावांगे, बहुत बहुत नवास है